राष्टिये शेक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत के केंद्रिये शेक्षिक प्रध्योगी की संस्थान दोरा प्रस्थु थे किशोर बच्चों हेतु मनोरंजन और ज्ञान से भरपूर रेडियो पत्र का किशोर जगत इस शंखला में सुनते हैं कारिक्रम रानी लक्ष्मी बाई इतना मज़ा रहा है हाथी की सवारी में है ना ना मुझे भी हाथी की सवारी बहुत अच्छी लगती है नाना मुझे भी बिठाओ ना अपने हाथी पर में क्यों बिठाओ तुम्हें मनू अच्छा नाना मुझे तो बिठाओगे ना हाँ हाँ तात्या क्यों नहीं पर थोड़ी देर बात नाना मुझे भी बिटा लो ना ये मेरा हाती है मैं क्यों बिठाउ नाना तो नीचे नाना तो उपर लो ना का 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 अरे अरे क्या हुआ मनु बेटी देखिए नाना हाथी पर सवार होकर गूमने जा रहे हैं मैं भी हाथी की सवारी करूंगी उन्हें रोके ना अरे अरे बेटी वो देख हाथी तो काफी आगे निकल गया है थे सवारी तो राजा लोक करते हैं तू ठेरी गरीब ब्रहमन की बेटी तेरे भागये में हाथी की सवारी कहां अच्छा ये बात है तो लगी शर्ट मैं आपको एक नहीं दस दस हजार हातियों की सवारी करके दिखाऊंगी तेरे मुँ में घी शक कर विटी ये थी लक्ष्मी बाई जिनका बश्पन का नाम था मनू मनू का जन्म 19 नवंबर 1835 में काशी के एक ब्राह्मन परिवार में हुआ था मनू जब छोटी थी तो इनकी माता भागी रथी बाई का दिहान थो गया पिता मोरोपंत ने इनका लालन पालन किया मनू ने रणविद्या, धनुष चलाना, बंदूग चलाना, अश्वा रोहन, कुष्टी, शिकार खेलना, नकली युद्ध करना तथा व्यूहू की रचना करना भली प्रकार सीख लिया उस समय बाल विवाह के प्रत्था थी, इसलिए मनू जब छोटी उमर की ही थी, तो उनका विवाह गंगा धर राओ के साथ हो गया विवाह के पश्चात मनू का नाम लक्ष्मी बाई रखा गया लोगों ने जय जय कार की रानी के दर्शन के लिए दासियों ने रानी को घेर लिया तुम लोग कौन हो सरकार हम लोग तो आपकी दासिया हैं जी सरकार दासिया नहीं तुम लोग तो मेरी सक्षिया हो अपने अपने नाम तो बताऊ जी मेरा नाम सुंदरी ये काशी बाई और ये सरकार मैं जूही हूं तुम लोगों को घुरसवारी आती है? सुन्दरी को तो घुरसवारी बहुत अच्छी आती है. हम लोगों को भी आती है. फोड़ी थोड़ी आती है. अच्छा, क्या तलवार कटार भी चला लेती हो? नहीं, मैं सरे तलवार कटार भी चला लेती हो? बच्पन की सीखी रणविद्या रानी के बहुत काम आई रानी ने वीरांगनाओं की एक फौज तयार कर ली और रानी राज्य के सभी कामों में रुची लेने लगी कुछ समय बाद रानी के एक पुत्र पैदा हुआ पर कुछी दिनों के बाद उसकी मृत्य हो गई गंगाधार राओ इस धक्के को सेह न सके और बीमार रहने लगे एक दिन गंगाधार राओ ने रानी से कहा लक्ष्मी अब मैं अधिक दिनों तक जीवित नहीं रह पाऊंगा ऐसा ना कहें महाराज आप चल्दी ठीक हो जाएंगे तुम कुछ भी कहो लेकिन मेरी बात सत्य होगी मैं बेना पुत्र के नहीं मरना चाहता हूँ मैं किसी बालक को खूद लेना चाहता हूँ राजत मुझे इसमें कोई आपत्ती नहीं है महाराज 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 अंग्रेजों ने बालक दामोदा राओ को गद्धी पर बैठने की अनुमती नहीं दी अंग्रेजों ने जहांसी को अपने राज्य में मिला लिया राणी को पेंशन दे दी गई इससे राणी खुश नहीं हुई 1857 में राणी ने सेना के संगठन किया और पहला युद्ध जहांसी के किले में हुआ राणी बहुत बहादुरी से लड़ी उन्हों में जियाजी राओ सिंधिया और जनरल स्मित को हराया युद्ध के दौरान राणी ने अपने पुत्र दामुद राओ को पीट से बाद लिया था अचानक राणी को गोली लगी और राणी कोई परवाह किये बिना लड़ती रही और सेनिको का होसला बढ़ती रही जान पर ठेल जाओ सेनिको ये आजादी की लडाई है हम इसमें शहीद हो जाएंगे लेकिन पीछे नहीं होटेंगे हमारे भीतर देश भक्ति की आग जल रही है इस से हम तुष्मने को जुलसा देंगे पर दुरभाग्य से उनका नया घोड़ा नाला पार न कर सका राणी जान गई कि अब युद्ध में जीतना कठिन है गिरते गिरते राणी ने अपने सहयोगी से कहा रामचंद तुमसे एक बात कह रही हूं महारानी शत्रू मेरे शरीर को हाथ ना लगाने पाए जी महारानी यह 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 मेरी अंते मिच्चा हैं महारानी महारानी रामचंद रानी के मृत शरीर को गंगा दास की कुटिया में ले गए गंगा दास ने मृत रानी के मुह में गंगा जल डाला अपनी कुटिया की घास फूस डाल कर रानी की चिता को आग लगा दी और इस तरहें रानी वीर गति को प्राप्त हुई घायल होकर गिरी सिंगनी उसे वीर गति पानी थी गुंदेले हर बोलों के मूँ हमने सुनी कहानी थी उबलडी मरदानी बोतो रासिवाली रानी थी रानी लक्ष्मी बाई विशे संयोजन अम्रेंद्र बहरा आलेक सुधा भटनागर कलाकार सुचित्रा गुप्ता नीरश्यर्मा सुरेश शास्त्री राजेश आहुजा भगवान्दा स्वध्वा पल्लवी पायल और आर्तिबक्षी नन्यंकन दीपक पांडे नर्मान दावु देयाल चत्रवेदी तथा नर्मान इवं प्रस्थुती वंदना अरिमर्दन